Jaipur में भी राज्यसभा चुनाव के लिए मतदान जारी है। शाम चार बजे तक ये मतदान होना है। Rajasthan में तीन सीटों के लिए मतदान हो रहा है। कांग्रेस के दोनों प्रत्याशियों की जीत लगभग यहां पर तय है। भाजपा के एक प्रत्याशी की जीत तय है। बसपा विधायक भी कांग्रेस के ही माने जाएंगे। चुनाव आयोग बसपा विधायकों को लेकर बीजेपी ने विरोध जताया था। कांग्रेस के पास 125 वोटों का गणित, जबकि जीत के लिए 102 वोट चाहिए। जोशी, मेघवाल और वाजिद अली यदि वोट नहीं भी देते हैं तब भी कांग्रेस के पास 122 वोट, वहीं बीजेपी के पास 72 वोट और तीन वोट रालोपा के हैं। बीजेपी के पास 75 वोट हैं और एक सीट पर जीत के लिए इक्यावन वोटों की जरूरत होती है। बीजेपी की पहली प्राथमिकता राजेंद्र गहलोत हैं, ओंकार सिंह लखावत दूसरे प्रत्याशी हैं। और ऐसे में आपको बता दें कि कांग्रेस और निर्दलीय विधायकों में सेंध लगाना मुश्किल है। कांग्रेस के केसी वेणुगोपाल, नीरज डांगी की जीत यहां पर तय मानी जा रही है। बीजेपी के राजेंद्र सिंह गहलोत की जीत तय और आज शाम पांच बजे बाद ये मतगणना होगी। लगातार नौ बजे से ये मतदान की प्रक्रिया जो है वो जारी है। Rajasthan विधानसभा में तीन सीटों पर चार उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं। सत्ताधारी कांग्रेस पार्टी से दो और विपक्षी बीजेपी की ओर से भी दो उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। शाम चार बजे तक ये मतदान होना है और उसके बाद पांच बजे बाद मतगणना शुरू होगी। आपको यह भी बता दें कि कांग्रेस के विधायकों की बाड़ेबंदी पहले शिवविलास होटल में थी, उसके बाद उन्हें जेडब्ल्यू मैरियट में ठहराया गया और बीजेपी ने क्राउन प्लाजा में दो दिन पहले अपने विधायकों को ठहराया था। लेकिन बीजेपी की ओर से यह कहा गया था कि एक प्रकार का चिंतन शिविर है, इसमें corona काल के बारे में और भी तमाम जो जनता के हित के मुद्दे हैं उन पर चर्चा होगी, चिंतन किया जाएगा।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV न्यूज। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।